केंद्र सरकार ने NCP के अध्याक्ष शरत पवार की सुरक्षा में इजाफा कर दिया है अधिकारियों ने बताया कि अब केंद्र ने भी उन्हें Z-Plus Security दी है शरत पवार को अभी राज्र सरकार की तरफ से Z-Plus Security कवर है राजे में घटना करम और चुनावी महौल को देखती हुए केंद्र सरकार ने सुरक्षा का सुझाओ दिया था जिसे शरत पवार ने स्विकार कर लिया है सुरक्षा बढ़ने की बाद अब CRPF के 10 जबान काफिली में रहेंगे कुछ दिनों पहले केंद्री एजन्सी की तरफ से शरत पवार की सुरक्षा की समिख्षा की गई थी शरत पवार से उनकी दिन चरिया और कामकाश की ठिकारे जैसे विश्यों पर बात हुई थी महारास्ट में विधान सभा के चुनाव होने हैं अभी तक चुनावों की घुशना तो नहीं हुई है लेकिन अक्टूबर नवंबर में यहां चुनाव कराये जा सकती हैं चार अक्टूबर को हर्याना और जम्मू कश्मीर के नतीजे घुशित के जाएंगे इसके बात महारास्ट में विधान सभा चुनाव होंगे देश में VVIP लोगों को केंद्र और राज्य सरकार सुरक्षा देती है यह सुरक्षा खत्रे के लेवल को देखती भी तैग किया जाता है सरकार VVIP की सुरक्षा का आकलन करती है और फैसला लेती है देश में बड़े निताओं, जज, खिलाडियों और अभी निताओं जैसे VVIP को सुरक्षा प्रदान की जाती है जेट प्लस भारत की सरवच्च सुरक्षा कैटेग्री है इस सुरक्षा कवर में CRPF के 10 जवान, NSJ कमांडो और पुलिस कर्मी शामिल होती है इसमें कुल 55 सुरक्षा कर्मी होती है इस कवर में शामिल कमांडो, मार्शल आर्ट जैसी कला से ट्रेन होती है जेट प्लस सीक्योरेटी कवर में तैनात जवानों के पास मौडर्ण हथियार होती है प्रधान मंत्रियों और राजियों के CM जैसे VVIP को ये सुरक्षा मिली हुई है